नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में कक्षा तीन से सात के बच्चों के लिए 31 मार्च को होगी विशेष परीक्षा। Jharkhand के सरकारी एवं सहायता प्राप्त स्कूलों में पढ़ाई कर रहे बच्चों के शैक्षणिक स्तर के आकलन के लिए विशेष परीक्षा 31 मार्च को ली जाएगी। इस विशेष परीक्षा का उद्देश्य यह पता करना है कि कोरोना के कारण स्कूलों के बंद रहने से बच्चों के शैक्षणिक स्तर में कितना गिरावट आई। यह परीक्षा कक्षा तीन से सात के बच्चों के लिए ली जाएगी, जिसके संबंध में सभी जिलों को निर्देश जारी कर दिया गया है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक किरण कुमारी पासी द्वारा जारी निर्देश के अनुसार तीसरी व चौथी के बच्चों की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी, जबकि पांचवी से सातवीं कक्षा के बच्चों की परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी। वहीं कक्षा छः व सात के विद्यार्थियों से पचास व कक्षा तीन से पाँच के विद्यार्थियों से चालीस चालीस प्रश्न पूछे जाएंगे। यह परीक्षा तीन घंटे की होगी। Jharkhand में हीट वेव को लेकर अलर्ट जारी। Jharkhand में बुधवार से सूरज से आग बरसने वाली है। मौसम विभाग के अधिकारियों ने कहा है कि Jharkhand में कम से कम 10 जिले बुधवार से तीन दिनों तक लू की चपेट में आने की संभावना है। उन्होंने आगाह किया है कि कुछ स्थानों पर अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस को छू सकता है। लू की चपेट में आने वाले जिले गढ़वा, पलामू, लातेहार, चतरा, बोकारो, धनबाद, सिमडेगा, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां हैं। Ranchi के मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक एससी मंडल ने पीटीआई को बताया कि गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश से पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी हवाओं के अप्रतिबंधित प्रवाह के कारण पूरे Jharkhand में अधिकतम तापमान में वृद्धि होगी, जहां पहले से ही लू की स्थिति बनी हुई है। Jharkhand के सौ गांव होंगे मॉडल विलेज, अंठावन लाख बिरसा किसान बनेंगे आत्मनिर्भर। Jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि कृषि योजनाओं के क्रियान्वयन में किसी भी प्रकार की त्रुटि न रहे और उसकी क्लोज मॉनिटरिंग की जा सके, इसके लिए प्रदान नामक संस्था के साथ विभाग ने एमओयू किया है। इसके तहत राज्य के किसानों को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में कदम बढ़ाए जा रहे हैं। कृषि क्लस्टर के रूप में पूरे राज्य में सौ गांवों को मॉडल विलेज के रूप में विकसित किया जाएगा। प्रदान संस्था मुख्य रूप से एफपीओ को क्रियान्वित करेगी, कृषि उत्पाद को बाजार उपलब्ध कराएगी, साथ ही जागरूकता अभियान में अपनी भूमिका निभाएगी। गढ़वा में बनेंगे बेहतरीन फुटबॉल स्टेडियम, मंत्री। गढ़वा विधायक सह Jharkhand सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने मंगलवार को जिला मुख्यालय स्थित कन्या मध्य विद्यालय के मैदान में लगभग 20 करोड़ की लागत से बनने वाली तिहत्तर योजनाओं का शिलान्यास किया। वहीं गढ़वा जिले को बेहतरीन फुटबॉल स्टेडियम देने की भी बात कही।
इन योजनाओं में करीब सात करोड़ की लागत से बनने वाला स्टेडियम, छः करोड़ चालीस लाख की लागत से रामा साहू उच्च विद्यालय में एक्सीलेंट ऑफ स्कूल, बालिका उच्च विद्यालय में तीन करोड़ चौबीस लाख की लागत से बनने वाले एक्सीलेंट स्कूल सहित विधायक निधि की चार करोड़ तेईस लाख रुपए की लागत से बनने वाली उनहत्तर योजनाओं का शिलान्यास किया। वहीं विधायक निधि से गढ़वा प्रखंड में बाईस, मेराल में सत्रह, रंका में चौदह, चिनिया में पाँच, रामकंडा में आठ तथा डंडा में तीन योजनाएं ली गई है। बिहार Jharkhand के रास्ते चलेगी वाराणसी हावड़ा बुलेट ट्रेन। भारत में लंबे अरसे से बुलेट ट्रेन चलाने की कवायद चल रही थी। नरेंद्र मोदी की सरकार ने जापान के साथ समझौता किया और सबसे पहले महाराष्ट्र एवं गुजरात के बीच बुलेट ट्रेन चलाने का निश्चय किया। इस रूट पर बुलेट ट्रेन चलाने के लिए आधारभूत संरचना का विकास जारी है। बता दें सात सौ से अधिक पोल बन चुके हैं। Jharkhand बिहार के लोगों के लिए भी खुशखबरी है। पिछले दिनों रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने हाई लेवल मीटिंग की। बताया जा रहा है कि वाराणसी और हावड़ा के बीच बुलेट ट्रेन चलाने का सर्वे काम लगभग पूरा हो चुका है। हावड़ा वाराणसी कॉरिडोर पर जब बुलेट ट्रेन चलेगी तो यह Jharkhand से होकर गुजरेगी। आंगनबाड़ी सेविकाओं ने मुख्यमंत्री को याद दिलाया वादा। नियमावली व मानदेय वृद्धि सहित अन्य मांग को लेकर आंगनबाड़ी सेविका व सहायिका मंगलवार से दो दिवसीय हड़ताल पर चली गई है। हड़ताल अवधि में आंगनबाड़ी सेविका व सहायिकाओं ने प्रखंड कार्यालय में रोषपूर्ण प्रदर्शन किया और सरकार के विरोध में नारे लगाए। मौके पर मौजूद Jharkhand प्रदेश आंगनबाड़ी वर्कर्स यूनियन के जिला अध्यक्ष प्रतिमा देवी ने बताया कि आंगनबाड़ी के सेविका सहायिका निष्ठापूर्वक अपना कार्य कर रहे हैं, बावजूद उन्हें न तो नियमित किया जा रहा है और न ही मानदेय में वृद्धि की जा रही है। आंगनबाड़ी सेविकाओं ने कहा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने फरवरी माह में घोषणा की थी कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के लिए एक नियमावली बनाई जाएगी और उनके मानदेय में तेरह हजार की वृद्धि की जाएगी, किंतु उन्होंने अपने घोषणा पर अमल नहीं किया। Jharkhand में एससी एसटी समुदाय से घरेलू कामगारों की संख्या ज़्यादा। Jharkhand राज्य में काम करने वाले अधिकतम घरेलू कामगार अनुसूचित जाति और जनजाति समुदाय से हैं। इसकी रिपोर्ट मंगलवार को Jharkhand एंटी ट्रैफिकिंग नेटवर्क व स्पार्क ने संयुक्त रूप से जारी की है। इसमें बताया गया है कि सत्तर फीसदी से ज़्यादा घरेलू कामगारों को तीन हज़ार रुपये से कम मिलता है, जबकि दस फीसदी को ही चार हज़ार प्रति माह से ज़्यादा वेतन दिया जाता है। यह रिपोर्ट वरिष्ठ पत्रकार मधुकर ऑक्सफैम से सपना सुरीन तारामणि साहू ने जारी की है।
हड़ताल के दूसरे दिन भी करोड़ों की लेन देन प्रभावित। 28 मार्च से शुरू हुई केंद्रीय ट्रेड यूनियन की हड़ताल का दूसरा और आखिरी दिन रहा। अपनी बारह सूत्री मांगों को लेकर बैंक कर्मी हड़ताल पर हैं, जिसके चलते शहर के बैंक में काम काज ठप है। बैंक बंद रहने से व्यापार पर बुरा असर पड़ा है और लेन देन प्रभावित हुआ है। इधर दो दिन की हड़ताल के बाद वित्तीय वर्ष के आखिरी दिनों में क्लोजिंग के कारण 30 और 31 मार्च को भी बैंकों में ग्राहकों के लिए सेवाओं पर असर पड़ा है। बिहार और Jharkhand में ठप हो सकती है मोबाइल सेवाएँ। बिहार और Jharkhand राज्य में मोबाइल सेवाओं पर खतरे की घंटी मंडरा रही है। कुछ कथित यूनियनों ने बिहार और Jharkhand क्षेत्र में दूरसंचार सेवाओं को बाधित करने की धमकी भी दी है। इसको लेकर भारत में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रदाताओं की एक शीर्ष प्रतिनिधि संस्था डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर्स एसोसिएशन ने मंगलवार को बिहार और Jharkhand की सरकारों से सौ घोषित यूनियनों के खिलाफ कार्रवाई करने का अनुरोध किया है। बता दें, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर एसोसिएशन महानिदेशक टी आर दुबे ने अपने बयान में कहा, एक स्वयं घोषित यूनियन ने विशेष रूप से मौद्रिक लाभ के संबंध में उनकी कथित अवैध मांगों को पूरा नहीं करने पर दोनों राज्यों बिहार और Jharkhand में दूरसंचार सेवाओं को बाधित करने के लिए एक अवैध धमकी दी है। Jharkhand में कोरोना के छह नए केस मिले हैं, जबकि ग्यारह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या पचासी है। भारत में बारह हजार उनसठ नए केस मिले हैं, जबकि सत्रह सौ पाँच मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या इकतीस हजार एक सौ संतानवे है। लोहरदगा में सर्च अभियान, आईडी में इस्तेमाल किए जाने वाले वायर बरामद। एक तरफ नक्सली बिहार, Jharkhand, पश्चिम बंगाल और असम में 5 अप्रैल को बंद का आह्वान कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Jharkhand पुलिस नक्सलियों के खिलाफ लगातार सर्च अभियान चला रही है। इसी सर्च अभियान का नतीजा है कि नक्सलियों के छुपाए हुए 10 बंडल कोडेक्स वायर पुलिस के हाथ लगे हैं। इन वायरों का इस्तेमाल आईडी में किया जाता है। पुलिस को यह कामयाबी लोहरदगा जिले के उग्रवाद प्रभावित जुड़नी जंगल में मिली है। लोहरदगा की एसपी प्रियंका मीना के नेतृत्व पर पुलिस उपाधीक्षक दीपक पांडे के नेतृत्व में सर्च अभियान चलाया गया था। पाँच अप्रैल को नक्सलियों ने की Jharkhand, बिहार, पश्चिम बंगाल व असम में बंद की घोषणा। नक्सलियों ने Jharkhand, बिहार, पश्चिम बंगाल और असम में पाँच अप्रैल को बंद की घोषणा की है। पूर्व रीजनल ब्यूरो माओवादी के प्रवक्ता संकेत ने सोमवार को एक प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया कि केंद्रीय कमेटी और पूर्व रीजनल ब्यूरो सदस्य कॉमरेड अरुण कुमार भट्टाचार्य उर्फ कंचन की गिरफ्तारी के विरोध में इस बंद की घोषणा की गई है। विज्ञप्ति के मुताबिक केंद्रीय कमेटी और पूर्व रीजनल ब्यूरो सदस्य कामरेड अरुण कुमार भट्टाचार्य उर्फ कंचन को हिरासत में लेकर पूछताछ के नाम पर मानसिक यातना दी जा रही है। कमजोर शारीरिक अवस्था के बावजूद इलाज की समुचित व्यवस्था और आवश्यक दवाएँ मुहैया कराने में कोताही बरते जाने का आरोप विज्ञप्ति में लगाया गया है।
सरकार तय करे स्थानीय और नियोजन नीति, बीजेपी विरोध नहीं करेगी। Jharkhand भारतीय जनता पार्टी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि हेमंत सोरेन सरकार और उनकी पार्टी झामुमो में स्थानीय और नियोजन नीति को लेकर परस्पर संवादहीनता की स्थिति है। अब झामुमो और हेमंत सरकार ही स्पष्ट करे कि वो किस नीति के तहत नियोजन की प्रक्रिया शुरू करना चाहती है। भाजपा की ओर से कोई विरोध नहीं होगा, ये तय है। मरांडी मंगलवार को सर्किट हाउस में कार्यकर्ताओं से मिलने के दौरान पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि नियोजन हो या स्थानीय नीति, हेमंत सरकार और झामुमो दोनों को समझ ही नहीं आ रहा है कि किस प्रकार फैसला करे। अब हेमंत सरकार और झामुमो दोनों मिलकर तय करें कि क्या सही है और कौन गलत है, क्योंकि इससे युवाओं में सिर्फ भ्रम पैदा हो रहा है। गढ़वा गड़ेरिया हत्याकांड में यूपी से दो आरोपी गिरफ्तार। गढ़वा पुलिस ने मंगलवार को मझिआंव थाना क्षेत्र अंतर्गत करकट्टा गांव में भेड़ पालक सरयू पाल हत्याकांड का खुलासा किया है। इस मामले में शामिल दो आरोपी को उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले के बरगढ़ गांव निवासी लल्लू खान का पुत्र यासत खान उर्फ वली एवं लल्लू खान का पुत्र वासत खान उर्फ बवली को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उसके पास से बाइक, तीन मोबाइल, एक चाकू एवं खून लगा हुआ दो बांस की लाठी बरामद किया है। इस बात की जानकारी एसडीपीओ अवध कुमार यादव ने पत्रकारों को दी है। जेजेएमपी का पूर्व नक्सली अशोक लकड़ा गुमला से गिरफ्तार। गुमला जिला अंतर्गत चैनपुर एवं डुमरी थाना की पुलिस ने चैनपुर थाना स्थित नावा टोली गांव से नक्सली संगठन जेजेएमपी के पूर्व सक्रिय सदस्य अशोक लकड़ा उर्फ अमर को गिरफ्तार किया है। अमर जेजेएमपी का साथ छोड़ने के बाद अपने चार पांच अन्य सदस्यों के साथ अलग से संगठन बनाकर काम कर रहा था। जिस समय पुलिस ने गिरफ्तार किया उस समय वह घायल अवस्था में था। पुलिस ने अशोक की निशानदेही पर एक के छप्पन राइफल समेत अन्य हथियार बरामद किया है। इस बात की जानकारी एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब ने पत्रकारों को दी। निशिकांत दुबे फर्जी डिग्री मामले में कोर्ट में सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में डिग्री विवाद मामले में आरोपित गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे की ओर से दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। इस मामले में सरकार और सूचक की ओर से बहस पूरी कर ली गई। अब प्रार्थी की ओर से जवाब दिया जाएगा। मामले में अगली सुनवाई 30 मार्च को होगी। बता दें, सांसद निशिकांत दुबे के खिलाफ एमबीए की डिग्री फर्जी होने का हवाला देकर प्राथमिकी दर्ज कराई गई है।
आईएएस अफसरों की कमी वाले देश के शीर्ष चार राज्यों में Jharkhand. Jharkhand में भारतीय प्रशासनिक सेवा के अफसरों की कमी के कारण कई विभागों के काम प्रभावित हो रहे हैं। हालात यह है कि यह राज्य आईएएस अफसरों की कमी वाले देश के चार शीर्ष राज्यों में शामिल हो गया है। राज्य में स्वीकृति बल के मुकाबले भारतीय प्रशासनिक सेवा के अफसरों की इकतीस प्रतिशत कमी है। केंद्र सरकार ने Jharkhand में विभिन्न पदों के लिए भारतीय प्रशासनिक सेवा कैडर के 224 अफसर स्वीकृत और निर्धारित किए हैं। पहले यह संख्या 211 थी। इसी वर्ष इस संख्या को बढ़ाकर 224 किया गया है। इस लिहाजा से नौ और पदों की वृद्धि हुई है। नई स्वीकृति संख्या के मुताबिक Jharkhand में उच्चतर ड्यूटी वाले आईएएस अधिकारियों के पदों की संख्या 122 है, जबकि केंद्रीय प्रतिनियुक्ति के लिए 48 अफसरों की संख्या निर्धारित की गई है। किसानों ने धान खरीदारी की तिथि बढ़ाने की मांग की। किसानों ने मंगलवार को सरकारी धान क्रय केंद्र पहुंचकर प्रभारी सह प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी विष्णु खंडित से धान खरीदारी की तिथि बढ़ाने की मांग की। सरकार ने 31 मार्च तक ही धान खरीदारी की तिथि तय की है। बता दे रहा है, प्रखंड में पैंतीस हजार क्विंटल धान खरीद का लक्ष्य है, जो प्रखंड में चार सौ बासठ किसान पंजीकृत हैं। अभी तक 218 किसान ही 8000 क्विंटल धान की बेच पाए हैं। लाह उत्पादन से Jharkhand में तिहत्तर हजार किसान जुड़े। Jharkhand में लाह खेती के जरिए किसानों को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास हो रहा है। सीएम Hemant सोरेन के प्रयास से वनोपज को बाजार और इससे जुड़े लोगों को समृद्ध करने का परिणाम भी सामने आने लगा है। इसी के तहत महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना एवं जोहार परियोजना के जरिए लाह की खेती को राज्य सरकार बढ़ावा दे रही है। इस पहल से राज्य की तिहत्तर हजार से ज़्यादा ग्रामीण परिवारों को लाह की वैज्ञानिक खेती से जोड़ा गया। इसमें अधिकतर अति गरीब एवं वनों के आसपास रहने वाले ग्रामीण परिवार हैं। बता दें, इस साल करीब 2000 मीट्रिक टन छीला लाह का उत्पादन हुआ है। मैट्रिक व इंटर परीक्षा में जैक मॉडल सेट पेपर से नब्बे प्रतिशत प्रश्न। गर्मी के इस मौसम में मैट्रिक व इंटर के परीक्षार्थियों को राहत की सांस मिली है। अब की बार जो प्रश्न पूछे गए हैं, इनमें से नब्बे प्रतिशत प्रश्न जैक के द्वारा गत दिनों जारी किए गए मॉडल सेट पेपर के अनुरूप थे। प्रश्न पत्र देखकर बच्चों में हर्ष का माहौल था। बता दें, परीक्षा देकर बाहर निकले बच्चों ने कहा कि अधिकांश प्रश्न मॉडल सेट पेपर से ही पूछे गए थे, जिस कारण सवालों का जवाब देना बेहद आसान था। हालांकि सब्जेक्टिव में उन्हें थोड़ी परेशानी जरूर हुई। Jharkhand में शराब पर सख्ती, एक एक बोतल का रहेगा हिसाब। Jharkhand में देसी विदेशी शराब की अवैध तस्करी व चोरी रोकने के लिए बड़ी कवायद की गई है। अब हर तरह की मदिरा की एक एक बोतल की ट्रैकिंग हो पाएगी। राज्य सरकार के उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के मुताबिक दुकानों तक पहुंचने वाली शराब और बियर अवैध तरीके से ढाबों होटलों में न बेची जा सके, इसके लिए उत्पाद वितरण, बिक्री, तक की निगरानी की व्यवस्था की गई है। राज्य सरकार ने प्रत्येक बोतल केन पर सिक्योरिटी होलोग्राम लगाने का काम एक निजी कंपनी को दिया है। निजी कंपनी प्रत्येक बोतल पर सिक्योरिटी होलोग्राम लगाएगी। इस तरह अगर कहीं किसी ढाबे, होटल या किसी भी अन्य जगह से शराब की बरामदगी होती है तो होलोग्राम के जरिए यह जाना जा सकेगा कि उस बोतल या केन का उत्पाद कहां से हुआ, वितरण किसके द्वारा की जानी थी व बिक्री किसने की थी। अंतर्राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी प्रियंका। Jharkhand के गढ़वा जिले की बहादुर बेटी पहलवान प्रियंका अंतर्राष्ट्रीय ग्रैंड प्रिक्स कुश्ती प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। इसको लेकर Jharkhand वासियों में खुशी का माहौल है। दरअसल गोवा में आयोजित नेशनल कुश्ती प्रतियोगिता में जीते गए स्वर्ण पदक एवं विगत वर्षों में किए गए प्रदर्शन के आधार पर प्रियंका कुमारी का चयन इस अंतर्राष्ट्रीय ग्रैंड प्रिक्स कुश्ती प्रतियोगिता के लिए फेडरेशन के द्वारा किया गया है। Jharkhand कैबिनेट की अहम बैठक आज। Jharkhand कैबिनेट की बुधवार को अहम बैठक होने वाली है। इस अहम बैठक में कई बड़े फैसले पर नजर होगी। Jharkhand मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने सूचित किया है कि Ranchi में स्थित Jharkhand मंत्रालय के कैबिनेट कक्ष में शाम चार बजे यह बैठक होगी। Jharkhand में स्थानीय नीति राज्य बजट सत्र के दौरान काफ़ी चर्चा में रही। उम्मीद है कि स्थानीय नीति को लेकर इस अहम बैठक में चर्चा होगी। जेएसएससी उत्पाद सिपाही 2018 अभ्यर्थी 2022 परीक्षा में ले सकेंगे भाग। Jharkhand उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता के विज्ञापन संख्या चार 2018 की परीक्षा में शामिल सभी अभ्यर्थियों को Jharkhand हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिल गई है। हाई कोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने कट ऑफ डेट को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए विज्ञापन संख्या चार 2018 की परीक्षा में शामिल सभी अभ्यर्थियों को उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2022 में शामिल कराने का आदेश दिया। अदालत ने कहा कि जो अभ्यर्थी वर्ष 2018 के उत्पाद सिपाही परीक्षा में शामिल हुए थे, वे सभी वर्ष 2022 के उत्पाद सिपाही परीक्षा में भी शामिल होंगे। हालाँकि अदालत ने यह भी कहा कि इस रिट याचिका के अंतिम फैसले से परीक्षा फल प्रभावित होगा। Jharkhand सरकार की पहल से मनरेगा श्रमिकों ने शुरू किया स्वरोजगार। Jharkhand में मनरेगा मजदूर से स्वरोजगार तक का सफर तय करने वाले बहत्तर श्रमिकों को अपना काम मिल गया है। करीब पचास श्रमिकों का भी प्रशिक्षण पूरा हो गया है। उन्हें विभिन्न कंपनियों से अच्छे खासे पैकेज पर प्लेसमेंट का ऑफर मिला है। प्रोजेक्ट उन्नति से ये श्रमिक विभिन्न ट्रेड में प्रशिक्षित हुए थे। इसके बाद इन्हें फैशन डिजाइनर, फील्ड टेक्नीशियन एवं कंप्यूटरिंग, फोरमैन इलेक्ट्रीशियन, M O in line taker, warehouse picker, सिलाई मशीन ऑपरेटर, जनरल ड्यूटी सहायक बनने का अवसर मिला है। इसमें संतावन महिलाएं भी हैं। इनका अब अपना रोजगार हो गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.